Hello everyone, welcome back to online study zone. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे Geography का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, भारत के भौतिक प्रदेश, और इसमें हम लोग बात करने वाले हैं हिमालय प्रदेश और दर्रे। इसका ये पार्ट वन है फ्रेंड्स। इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं जिसमें हम लोग 25 एमसीक्यू हम यहाँ पे देखने वाले हैं जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहने वाले हैं। और सबसे खास बात की आपका NCERT बेस्ड पे सारे क्वेश्चंस को हम लेकर के चल रहे हैं, तो एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और कैसा लगा नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे हैं, सारे क्वेश्चंस को बहुत अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करना है क्योंकि एग्जाम्स में इसी तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे कह सकते हैं, देखिए पहले पॉइंट्स पे नज़र डालें तो माउंट आबू अरावली पहाड़ी पे स्थित है, कोडाईकनाल पालनी पहाड़ी पर, उटक मंडप नीलगिरी पहाड़ी पर, लेकिन गलत है यहाँ पे डल झील। डल झील आपका काराकोरम श्रेणी में नहीं, पीर पंजाल श्रेणी में पड़ता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हम ऑप्शन डी को टिक कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात करें काराकोरम के बारे में तो बहुत सारी पॉइंट्स हमें यहाँ पे मिल जाती है। जैसे काराकोरम जो होता है वो ट्रांस हिमालय का भाग है। देखिए ट्रांस हिमालय, अगर हम हिमालय का विस्तार की बात करें यानी हिमालय श्रेणी की बात करें तो ये तीन ही भागों में बटा हुआ है। बृहद हिमालय जिसको महान हिमालय भी कहते हैं, एक होता है सेकंड नंबर पे लघु हिमालय कह सकते हैं जिसको मध्य हिमालय भी कहा जाता है, और तीसरा होता है बाह्य हिमालय या फिर शिवालिक। लेकिन ट्रांस हिमालय जो होता है वो एक तरह से हिमालय का भाग नहीं होता है, इसको हम लोग तिब्बती हिमालय के नाम से भी जानते हैं। और इसी के अंतर्गत हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को बात करने वाले हैं। तो काराकोरम जो होता है वो ट्रांस हिमालय के भाग के अंतर्गत आता है और भारत का सबसे जो उत्तरी पर्वत है वही काराकोरम है, जिसको हम लोग पहले कृष्णागिरी के नाम से जानते थे या फिर इसको उच्च एशिया की रीढ़ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और आपको पता है कि जो के टू है, के टू, तो के टू जिसको हम लोग गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानते हैं, इसकी जो हाइट है कितना है, छियासी ग्यारह मीटर, ये आपको याद रखना है। ये काराकोरम श्रेणी के अंतर्गत ही आता है जो कि पीओके के अंतर्गत है। ठीक है, पाक अधिकृत जो कश्मीर है वो पी पीओके के अंतर्गत आता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि काराकोरम की जो नुब्रा घाटी है, काराकोरम की जो नुब्रा घाटी है, यहाँ पे आपका भारत के सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है सियाचिन अवस्थित है। भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर, जो कि नुब्रा घाटी में स्थित है। ठीक है, इसके अंतर्गत और भी ग्लेशियर की बात करें जैसे काराकोरम में पड़ता है तो याद रख सकते हैं बियाफो, बालाटोरा ग्लेशियर, हिस्पर ग्लेशियर, ये कुछ इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो फर्स्ट प्रश्न से आपको इतनी सारी जानकारी हो जाती है। चलिए सेकेंड क्वेश्चन देखिए। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। अच्छे तरीके से पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन असत्य है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं नागा पहाड़ियों की सर्वोच्च जो चोटी है वो सारामती। अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि नागा पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है? सारामती, या फिर नागालैंड की जो सर्वोच्च चोटी है उसको सारामती के नाम से जाना जाता है। हिमालय का जो सर्वाधिक चौड़ाई है वो कश्मीर राज्य में, ये बिल्कुल सही है। काठिया जो वार्ड प्रायद्वीप है ये कह सकते हैं उग्न मग्न तट का एक उदाहरण। अब बात करते हैं यहाँ पर उग्न मन तट क्या होता है। उग्न मन तट रेखा जो होता है इसका निर्माण स्थल की भूगर्भिक हलचल के कारण होता है। इसके उदाहरण के रूप में हम जान सकते हैं जैसे उत्तर अमेरिका का जो पूर्वी तट है इसी का उदाहरण है, भारत का कोरोमंडल तट भी इसी का उदाहरण है, तो ये आपको याद रखना है। साथ ही साथ फोर्थ पॉइंट पे नज़र डालें तो जैलेप और नथुला दर्रा हिमाचल प्रदेश में, ये पॉइंट गलत है क्योंकि ये जो दर्रा पड़ता है वो सिक्किम राज्य में स्थित है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा फोर्थ पॉइंट गलत हो गया, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, तो इसको याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे नज़र डालते हैं। निम्नांकित दर्रे का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम क्या होगा? पश्चिम से पूर्व की ओर, वेस्ट से ईस्ट की तरफ आपको ये चार दर्रों को सजाना है। तो अगर आपको पता होगा कि कौन सा दर्रा किस स्टेट में पड़ता है तो आप इसको आसानी तरीके से सजा सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको सजाने वाले हैं, चलिए अच्छे तरीके से सजाते हैं। अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर के मैप को ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह से कर सकते हैं, ऊपर के मैपों को ड्रॉ। ठीक है, इस तरह से अगर हम ऊपर के नक्शा को बजाने की कोशिश करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रा आपको पता है कहाँ पे पड़ता है, ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है। तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे रख सकते हैं, फोर्थ नंबर को यहाँ पे रखते हैं। ठीक है, फोर्थ नंबर को। उसके बाद यहाँ पे जो लिपू लेक है और जैलेप दर्रा सिक्किम में और बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश, यानी ये सबसे लास्ट में आपका चला जाएगा इधर, इधर की तरफ अगर हम बढ़े तो सबसे लास्ट में चला जाएगा, इसको लास्ट में रखते हैं। तो अगर हम अकॉर्डिंग टू बस दो ही ऑप्शंस के थ्रू देखें तो स्टार्टिंग चार से होगा, एंड दो से होगा, तो स्टार्टिंग चार एंड दो से करेक्ट आंसर आपका हो गया डी। ठीक है, तो यहाँ पे एक्चुअली डी होगा, सी आपका ये है तो डी आपका ये है। ठीक है, तो ये हो गया आपका ऑप्शन डी। लेकिन फ्रेंड्स अगर इसको थोड़ा सा और हम डिटेल में समझना चाहें तो यहाँ पे समझते हैं। लिपुलेख दर्रा आपका पड़ता है उत्तराखंड में, तो जस्ट इसके नीचे यानी जम्मू कश्मीर के कुछ नीचे आपका लिपुलेख दर्रा आ जाएगा जो कि उत्तराखंड में। और यहाँ पे जैलेप दर्रे को अगर हम सजाना चाहें तो ये आपका सिक्किम में जो उत्तर का भाग होगा यहाँ पे कुछ आगे की तरफ बढ़ेंगे तो वो आपका आएगा सिक्किम। ठीक है, दूसरे पहले नंबर पे तो कह सकते हैं फोर थ्री वन टू, इस तरह से फोर थ्री वन टू ये आपका करेक्ट बनेगा। तो राइट आंसर यहाँ पे हम डी को टिक कर सकते हैं। चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आ गई होगी। जितने भी दर्रे हैं उनको आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा। मुझे नहीं लगता कि आपको दर्रे को बताना पड़ेगा कौन सा दर्रा किस स्टेट में। एक्चुअली इससे पहले हमारा जो लूसेंट का चलता था ऑब्जेक्टिव, उसमें मैंने आपको दर्रे, पर्वत, ये सभी चीज़ें Geography के मोस्टली इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है वो कवर कराए जा चुके हैं। तो अगर आपको वो चीज़ देखना है तो हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के चेक कर लीजिए, Geography का सेक्शन आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहाँ पर आपको वो सारी वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, चलिए फिलहाल बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जम्मू कश्मीर सड़क मार्ग जवाहर सुरंग से होकर के गुजरता है। जवाहर सुरंग, तो जवाहर सुरंग निम्नलिखित में से किस दर्रे से संबंधित है? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो ध्यान दीजिएगा, जवाहर सुरंग का संबंध हो जाता है ऑप्शन ए से, यानी कि बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रे में जवाहर सुरंग आपका पड़ता है। बारामुल्ला दर्रा स्थित है। बारामुल्ला से संबंधित हाल ही में ईएसआई में भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। बिहार का इन्फोर्समेंट जो एसआई का मेंस हुआ था, बारामुल्ला जो है वो किस नदी के किनारे स्थित था? तो झेलम नदी के किनारे, ठीक है, इसको याद रखिएगा। फिलहाल अगर हम बात करिए किस दर्रे में स्थित है बारामुल्ला दर्रा जो है वो किस श्रेणी में स्थित है? पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, पीर पंजाल श्रेणी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और इस वीडियो का लाइक का मैं जो टारगेट रखता हूँ वो रखता हूँ फ्रेंड्स ढाई सौ लाइक्स का, ठीक है। ढाई सौ लाइक्स कुछ ज़्यादा नहीं रखा है, आप लोग आसानी से कर सकते हो। ढाई सौ लाइक्स का टारगेट है, प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। छोटे से इन्फॉर्मेशन मैं आपको और देना चाहता हूँ, हमारे एप्लीकेशंस पे जो फुल कोर्सेज चल रहा था उस फुल कोर्सेज में आपको 200 प्लस हैंड राइटिंग टॉपिक नोट्स दिया जा रहा था और साथ ही साथ आपको 6000 प्लस एमसीक्यू भी दिया गया। तो अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो मात्र आपको 249 में ही पे करना पड़ेगा। एक्चुअली इस बैच की जो प्राइस है 349 था, लेकिन हंड्रेड रुपये का डिस्काउंट चल रहा है online study zone premier league की वजह से, तो आपको हंड्रेड रुपये ऑफ हो जाएगा। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, जा कर के आज ही ज्वाइन करें, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि हिमालय पर्वतमाला का निर्माण निम्नांकित में से किसके परिणाम स्वरूप बताइए। तो हिमालय पर्वतमाला का निर्माण निम्नांकित में से किसके फल परिणाम स्वरूप हुआ है? तो महाद्वीप महाद्वीप प्लेटो के अभिसरण द्वारा। तो यहाँ पे हम बी को टिक करेंगे, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। टेथी सागर का नाम तो आपने सुना ही होगा। अगला पॉइंट्स, गारो, खासी और जैंतिया पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किसका भाग है? तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इस प्रश्न को अटेम्प्ट करने से पहले थोड़ा सा आप, आपको ऑप्शंस पे नज़र डालना होगा। ऑप्शंस पे नज़र इसलिए डालना होगा क्योंकि अगर ऑप्शंस में आपको वर्तमान में दिखे कि मेघालय का पठार, तो वहाँ पे आपको मेघालय का पठार को टिक करना है। तो यहाँ पे मेघालय का पठार तो नहीं है क्योंकि गारो, खासिया और जैंतिया वर्तमान में मेघालय के पठार का ही भाग है। लेकिन फ्रेंड्स यह समतल भूमि है जो कि भ्रंशन के कारण भारतीय प्रायद्वीप से मालदा गैप द्वारा अलग हुआ था। तो वहाँ पे ये क्या है, दक्कन का पठार करेक्ट होगा, दक्कन का पठार का ये भाग था, तो हम यहाँ पे ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। अगर ऑप्शंस में आपको मेघालय का पठार दिखे तो उसे आप टिक करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है। सारे ऑप्शंस को अच्छे तरीके से पढ़िए और बताइए कि कौन सा पॉइंट्स यहाँ पे गलत है। देखिए ऊपर से हम तीनों पॉइंट्स को पढ़ेंगे तो कोई गलत नहीं है, सारे पॉइंट्स बिल्कुल सही है कि मकालू और मनासलू पर्वत चोटियाँ हिमाद्री में स्थित है। साथ ही साथ हिम, जो हिमाद्री इसको हम लोग जो हमारा बृहद हिमालय उसी को कहा जाता है हिमाद्री, ठीक है। शिवालिक के दक्षिणी क्षेत्रों के तराई के नाम से पुकारा जाता है। सिंधु नदी के गार्ज से ब्रह्मपुत्र नदी के गार्ज तक की हिमालय की जो लंबाई है वो 2400 किलोमीटर है।
और लास्ट पॉइंट गलत आपका इसलिए हो जाता है क्योंकि मालाबार तट गुजरात से गोवा के बीच विस्तृत है, ये पॉइंट गलत है। मैं आपको बता दूं कि जो आपका मालाबार तट है वो मालाबार तट कहाँ से कहाँ तक होता है ये आपको याद रखना है। मालाबार तट का संबंध हो जाता है मंगलौर से कन्याकुमारी तक, ठीक है, मंगलौर से कन्याकुमारी तक। और इस क्षेत्र में लंबे तथा संकरे लैंगून तथा कयाल पाए जाते हैं। अक्सर ये पूछा जाता है कि कयाल किस तट के क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो मालाबार तट आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन पूछता हूँ, मालाबार से अक्सर पूछे जाते हैं, मालाबार विद्रोह जो हुआ था वो कब हुआ था, ये आप मुझे कमेंट्स करके नीचे बताएंगे। मालाबार जो हुआ था विद्रोह वो कब हुआ था, इसके संबंध में जो भी पॉइंट्स आपको याद हो आप कमेंट्स कर सकते हैं। अगला पॉइंट्स, निम्नांकित में से कौन सी पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय से संबंधित नहीं है? तो मैंने आपको बताया कि ट्रांस हिमालय जो है इसको हम लोग तिब्बती हिमालय के नाम से भी जानते हैं और इसके तीन भाग हैं। एक तो काराकोरम हो गया, दूसरा आपका लद्दाख, तीसरा जास्कर श्रेणी। तो यहाँ पे लद्दाख, जास्कर श्रेणी और काराकोरम ये तीनों इसी के भाग है ट्रांस हिमालय के। लेकिन शिवालिक जो है वो हिमालय श्रेणी का भाग होता है, जिसको हम लोग बाह्य हिमालय या फिर शिवालिक के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे सी को टिक करेंगे जो कि ये ट्रांस हिमालय का भाग नहीं है। हिमालय की पर्वत श्रेणियों में जो सम्मिलित नहीं है, बताइए हिमालय की पर्वत श्रेणियों में जो सम्मिलित नहीं है वो कौन सा है? तो जस्ट अभी मैंने आपको बताया कि काराकोरम ट्रांस हिमालय का भाग है, जबकि हिमालय की पर्वत श्रेणियों के ये तीन भाग हो जाते हैं, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक। तो इसको आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। अगला पॉइंट्स कि कलिपोंग को ल्हासा से कौन जोड़ने वाला दर्रा का नाम क्या है? कलिपोंग को ल्हासा से जोड़ने वाले दर्रे का नाम क्या है? तो इसको जलेपला दर्रा कहते हैं। जलेपला दर्रा किस स्टेट में? जलेपला दर्रा आपका सिक्किम में पड़ता है। बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्न में से किस राज्य में स्थित है? बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा तो ये आपका पड़ता है जम्मू कश्मीर। ध्यान दीजिएगा जम्मू कश्मीर में और भी जो दर्रे हैं जैसे बनिहाल, जोजिला, पीर पंजाल, बुर्जिल और काराकोरम, तो ये सभी को आपको याद रखना है। अगला पॉइंट, हिमालय के सबसे गहन अपरदन कौन सा है? अपरदन किसे कहते हैं? अपरदन एक तरह की प्राकृतिक प्रक्रिया होती है जिसमें चट्टानों का विखंडन होता है, ठीक है, अपरदन। तो हिमालय के सबसे गहन जो अपरदन होता है वो हम कहाँ पे कह सकते हैं? तो ऑप्शन बी शिवालिक उपांत में, बी को टिक करेंगे। ये सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एग्जाम्स में टच होंगे, ध्यान से याद रखिएगा, हो सके तो नोट डाउन कर लीजिएगा नोटबुक पे। सह्याद्री निम्नलिखित में से किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? सह्याद्री, तो जैसे आपको पता है सह्याद्री जो होता है वो पश्चिमी घाट को कहते हैं और पश्चिमी घाट भ्रंश होता है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भ्रंश होता है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो पारसनाथ, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, पारसनाथ। धूपगढ़ जो होता है वो सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, इसको याद रखिएगा। पारसनाथ बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। चलिए चलिए आगे का यहीं पे चर्चा कर ही लेते हैं। देखिए छोटा नागपुर पठार, तो आपको पता है छोटा नागपुर पठार से एक नदी निकलती है जिसको हम लोग दामोदर के नाम से जानते हैं, और दामोदर को हम लोग बंगाल के शोक के रूप में भी जानते हैं, ये आपको याद रखना है। दामोदर को बंगाल के शोक के रूप में जाना जाता है। और जैविक मरुभूमि की नदी के दर्जा भी दिया गया दामोदर को, इसको ही आपको याद रखना है, ठीक है ना। और जो छोटा नागपुर का पठार है इसको भारत का रूर कहा जाता है, भारत का रूर इसको कहा जाता है। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर्वत चोटियों पर विचार कीजिए, एवरेस्ट, मकालू, अन्नपूर्णा और कंचनजंगा। उपरोक्त में से सबसे पूरब में स्थित कौन सा है? सबसे पूरब में स्थित कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा कंचनजंगा जो है वो सबसे पूरब में स्थित है। कंचनजंगा आपका पड़ता है कहाँ पे? सिक्किम में, भारत में स्थित है सिक्किम में। तो यहाँ पे सबसे पूरब में आपका हो जाएगा सिक्किम में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित दर्रा कौन सा है? तो ध्यान दीजिएगा, नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच जो स्थित दर्रा है उसे हम लोग पालघाट के नाम से जानते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, पालघाट। तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो इसका नाम है डोडा बेटा, ठीक है, डोडा बेटा। एक प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि शिवराय की पहाड़ियाँ किस स्टेट में पड़ता है? तो ये आपका तमिलनाडु में ही पड़ता है, शिवराय की पहाड़ी, इसको भी याद रखिएगा। निम्नलिखित या फिर निम्न पर्वत शिखरों की ऊंचाई के घटते क्रम में सही अनुक्रम क्या होगा? घटते क्रम में, यानी सबसे बड़े को सबसे टॉप पे रखना होगा। तो सबसे बड़ा आपको पता है कि यहाँ पे आपका हो जाएगा गॉडविन ऑस्टिन यानी कि के टू, तो दो को सबसे पहले ऊपर रखेंगे, उसके बाद कंचनजंगा आ जाएगा, कंचनजंगा यानी कि वन, तो टू वन कहाँ पे ऑप्शंस मिल रहा है? तो एक ही ऑप्शन है टू वन थ्री फोर, तो राइट आंसर ऑप्शन बी को टिक कर सकते हैं। अगर हम थर्ड पॉइंट पे रखें तो यहाँ पे कह सकते हैं नागा पर्वत और लास्ट पॉइंट आपका नंदा देवी। यहाँ पे दो पॉइंट्स आपको याद रखना है, जैसे गॉडविन ऑस्टिन जो है इसकी जो हाइट है वो कितनी है, तो लगभग हम कहते हैं छियासी ग्यारह मीटर, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कंचनजंगा, तो कंचनजंगा की हम याद रख सकते हैं एट फाइव नाइन एट लगभग होता है इतना के आसपास, ठीक है, पचासी अंठानवे मीटर आपको याद रखना है। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट प्रश्न क्या है, निम्नांकित में से कौन सी पर्वत श्रेणी पूर्वांचल से संबंधित नहीं है? पूर्वांचल से संबंधित नहीं है। पूर्वांचल का मतलब पूर्वोत्तर जो भारत है उसको कहते हैं, तो पूर्वांचल संबंधित नहीं है। यहाँ पे मैकाल, मैकाल जो होता है वो मध्य भारत में कह सकते हैं, तो ऑप्शन डी को यहाँ पे टिक करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर निम्नलिखित में से कौन सा है? दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर, ये तो एकदम वीवीआई प्रश्न है, इसको आपको रट जाना है, नींद में भी आपको ये याद होना चाहिए। तो दक्षिण भारत का सर्वोच्च जो शिखर होता है वो अनाईमुदी है। Right answer will be option A, Anamudi, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक प्रश्न यहाँ से महाबलेश्वर से याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा महाबलेश्वर, यहाँ से आपको ये चीज़ याद रखना है कि महाबलेश्वर से कृष्णा नदी का उद्गम होता है। महाबलेश्वर कहाँ पे पड़ता है? ये आपको महाराष्ट्र में पड़ता है। चलिए इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका सुमेल सही नहीं है?
किसका सुमेल सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए कौन सा कह सकते हैं सही नहीं है। पीर पंजाल लघु हिमालय में पड़ता है, केटू काराकोरम का ही भाग है, आ, करेवाज जो कि कश्मीर घाटी में पड़ता है, और पोटवार कुमाऊं हिमालय ये गलत है, जो कि पोटवार कह सकते हैं ये आपका उत्तर पूर्वी पाकिस्तान में पड़ता है, ना कि कुमाऊं हिमालय में। तो डी को यहाँ पे गलत कहेंगे, डी गलत है। पाटभूमि पाई जाती है। सबसे पहले बात करते हैं ये पाटभूमि क्या है। तो ध्यान दीजिएगा पाटभूमि जो है वो हम कह सकते हैं राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि छोटा नागपुर में। पाटभूमि छोटा नागपुर पठारी क्षेत्र में ग्रेनाइट चट्टानों से निर्मित उच्च स्थलाकृति या फिर कह सकते हैं द्वीप रूपीय स्थलाकृति है, जिसको हम लोग पाटभूमि के नाम से जानते हैं। ठीक है, छोटा नागपुर के पठार में मैं आपको दो पॉइंट्स बताया था जिसको भारत के रूर के नाम से जानते हैं, साथ ही साथ दामोदर नदी का उद्गम यहीं से होता है, ठीक है ना, जिसको बंगाल के शोक के रूप में जाना जाता है दामोदर नदी को। अगला पॉइंट्स, हिमालय क्षेत्र में मिलने वाली दून घाटियाँ किस प्रकार की हैं? दून घाटियाँ तो हिमालय प्रदेश में या फिर हिमालय क्षेत्र में मिलने वाली जो दून घाटियाँ होती हैं वो कह सकते हैं संकीर्ण अनुदैर्ध्य होती हैं। अनुदैर्ध्य घाटियाँ किसे कहते हैं? देखिए अनुदैर्ध्य घाटियाँ जो होती हैं लंबी होती हैं और पर्वत के समानांतर चलती हैं, खास करके कह सकते हैं दोनों पर्वतों के बीच में चलती हैं। ठीक है, और इसके उदाहरण के रूप में हम ले सकते हैं देहरादून, साथ ही साथ पतली दून और कोठारी दून, ये इसी के उदाहरण के अंतर्गत आते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट भी है, आपको याद भी रखना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न क्या है, निम्नांकित में से कौन सी पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट से संबंधित नहीं है? पश्चिमी घाट से संबंधित नहीं है। तो नीलगिरी, अन्नामलाई और इलायची ये सभी के सभी पश्चिमी घाट से, लेकिन पालकोंडा आपका पूर्वी घाट से संबंधित है। C will be right answer. उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। और सबसे ज़रूरी बात कि आपको इस वीडियो को लाइक के साथ, शेयर के साथ सब्सक्राइब भी करना है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए ताकि आपको आने वाली Geography की और भी जो वीडियो होंगी, सीरीज होंगी, वो आपको मिलती रहे। महाबलेश्वर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो मैंने आपको बताया था कि महाबलेश्वर के संबंध में आगे बात करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा महाबलेश्वर आपका महाराष्ट्र में पड़ता है और कृष्णा नदी का उद्गम भी यहीं से होता है। बात हम लोगों ने किया कृष्णा, तो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, अक्सर ये पूछे जाते हैं। तो इसके जो सहायक नदियाँ होती हैं जैसे भीमा कह सकते हैं, तुंगभद्रा, तो ये दो जो हैं भीमा और तुंगभद्रा आपको अच्छे से याद होना चाहिए क्योंकि ये अक्सर पूछे जाते हैं। ठीक है, तुंगभद्रा तो खास करके। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की। और देखिए अगला प्रश्न क्या है, लास्ट प्रश्न बनता है, हिमालय की निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी सर्वाधिक चौड़ी है? हिमालय की निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी सर्वाधिक चौड़ी है? तो लघु हिमालय श्रेणी। ठीक है, लघु हिमालय श्रेणी जिसको हम लोग मध्य हिमालय के नाम से भी जानते हैं, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ पे 27 एमसीक्यू को कवर किया और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ठीक है, वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैंने आपको ऊपर बताया था कि दामोदर को हम लोग बंगाल के शोक के रूप में जानते हैं। तो आपसे दो प्रश्न पूछता हूँ, कमेंट्स कीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि इस वीडियो को आप एंड तक देख रहे हैं। बिहार के शोक के रूप में किस नदी को जानते हैं, साथ ही साथ जो आपका महानदी होता है, महानदी को किस राज्य के शोक के रूप में जानते हैं। ये दो क्वेश्चंस आपके लिए कमेंट्स करके राइट आंसर बताइएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.